मुदिता, दूसरों की खुशी में खुश होने का भाव। Brahmvihar में मैत्री व Karuna के बाद मुदिता से युक्त हो विहरना। मुदिता दूसरों को आनंद में देखकर स्वतः आनंदित होना या सहानुभूतिपूर्ण या परोपकारी निस्वार्थ आनंद। बेहतर तरीके से समझने के लिए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। एक पिता पुत्र की जोड़ी थी। पैसों के मामले में वे गरीब थे, मगर कैसे भी मेहनत कर पिता ने अपने बेटे को पढ़ाया। तभी रेलवे में भर्ती चल रही थी और बेटे ने उसके लिए आवेदन किया और बेटे की मेहनत रंग लाई और उसकी नौकरी लग गई। पिता हर्ष के मारे प्रसन्नता में डूब गया। यहां पर सफलता पुत्र को मिली थी, मगर उसके आनंद का संचार पिता में हो रहा था। बेटे को खुश देख पिता का आनंदित होना। हमारे सभी लोगों के जीवन में, में भी कई बार इस प्रकार के मौके आते हैं कि अपना बेहद करीबी किसी क्षेत्र में सफल हुआ है। यहां पर यह भी हो सकता है कि किसी की परीक्षा में अच्छे नंबर आए हों, तो उसकी खुशी में स्वतः आनंदित होना। या ये भी हो सकता है कि किसी ने खेल प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीत लिया हो, या किसी की कहीं नौकरी लग गई हो, या कोई करीबी अपने कार्य क्षेत्र में सफल हो गया हो, तो उसकी सफलता या उसके आनंद को देख स्वतः आनंदित होना ही मुदिता है। यह आंतरिक चित्त की शुद्धतम अवस्था है, जहां पर यह अनुभव पहले किसी बेहद करीबी की सफलता या उसके प्रसन्न होने पर होता था। अब यहां पर यह प्रसन्नता किसी के भी खुश या सफल होने पर उत्पन्न होती है। और जब यह हर किसी को खुशी में देख आनंद का अनुभव करती है, तब यह मुदिता मानी जाती है। तो मुदिता से प्राप्त हो विहरना, जहां पर सभी को आनंदित हुआ देख स्वतः भी आनंदित होना, प्रफुल्लित होना, सकारात्मकता से भर जाना। मुदिता को और बेहतर तरीके से समझने के लिए इसके उल्टे यानी विपरीत भाव को समझते हैं।
एक बार दो लड़के जो मित्र थे और वे दोनों पड़ोसी थे और वे पढ़ने जाया करते थे। पहला मित्र थोड़ा पढ़ने में कमजोर और दूसरा औसत। जहां पर पहला परीक्षा में फेल हो जाया करता था, वहीं पर दूसरा बड़ी मुश्किल से पास होता था। अब पहले वाले को उसका पड़ोसी होने के कारण लोगों से बड़ी फटकार मिलती थी, मगर इस बार परीक्षा हुई और इस परीक्षा में दोनों पड़ोसी मित्र फेल हो गए। तो यहां पर जो दूसरा मित्र था वह तो दुखी था, परंतु पहला मित्र कहीं न कहीं अंदर से प्रसन्न था, हालांकि वह भी फेल था, मगर उसके अंदर खुद के फेल होने का उतना गम नहीं था जितना कि उसके मित्र के फेल होने पर प्रसन्नता थी। कि जहां लोग बार-बार उसके मित्र के पास होने का ताना मारते थे, अब वह भी फेल हो गया। तो यहां पर प्रसन्नता उत्पन्न हुई, मगर किसी को दुखी देखकर। तो यह ईर्ष्या है, जलन है, डाह है और नकारात्मक भाव है कि किसी को दुखी, असफल, परेशान होता हुआ देख आनंदित होना और इन भावों का स्वतः उत्पन्न होना। इनके अनुभवों से इसे समझा जा सकता है कि जहां पिता अपने पुत्र की सफलता से आंतरिक रूप से भर जाता है, वहीं पर मित्र पड़ोसी मित्र के फेल होने पर आनंदित होता है। तो जहां पर पहले उदाहरण में मुदिता का भाव है, वहीं पर दूसरे में जलन व ईर्ष्या का भाव है। हम सभी अपने जीवन में इस प्रकार के अनुभव से गुजरे होंगे। तो Brahmvihar की मुदिता सभी लोगों को प्रसन्न होते हुए देख स्वतः भी प्रसन्न होना, खुश होना, चित्त का सकारात्मकता से युक्त होना ही मुदिता का Brahmvihar है। और ऐसे ही मुदिता से युक्त होकर विहरने का संदेश तथागत बुद्ध के द्वारा दिया जाता है। और इसी का वर्णन मध्यम निकाय के चूल गोसिंग सुत्त में किया जाता है।
एक समय बुद्ध नातिका के गिंज का वसत में विहार करते हुए गोसिंग सालवन दाय में जा पहुंचे, जहां आयुष्मान अनुरुद्ध, आयुष्मान नंदीय तथा आयुष्मान किम्बिल विहरते थे। वहां पर बुद्ध द्वारा उनका कुशल क्षेम आदि पूछे जाने पर उन्होंने बतलाया, हम एकजुट होकर प्रमुदित मन से बिना विवाद किए दूध व पानी के मिश्रण के समान एक दूसरे को प्यार भरी दृष्टि से देखते हुए विहरते हैं। हमारे शरीर नाना है, परंतु चित्त एक है। हम प्रमाद रहित, आलस्य रहित, संयमी हो विहार करते हैं। हर पांचवें रोज रात भर धार्मिक चर्चा करते हैं। तो यहां पर एकजुट होकर प्रमुदित मन से आनंदित होकर बिना किसी प्रकार का विवाद किए, जैसे दूध व पानी भली प्रकार से मिल जाते हैं, ठीक उसी मिश्रण के समान एक दूसरे के प्रेम भाव के साथ विहरते हैं। और यहां पर बिना किसी उन्माद के या आलस्य के संयम के साथ रहते हैं। स्वतः आनंदित होना और दूसरों को आनंदित हुआ देख चित्त में प्रसन्नता का संचार होना ही मुदिता है। और इस आनंद के संचार का उत्पन्न होना और लगातार बनाए रखने के लिए ध्यान का अभ्यास। और फिर इसी संदर्भ में इसी सूत्र में आगे कहा गया है, हमें उत्तर मनुष्य धर्म अलमार्य ज्ञान दर्शन विशेष प्राप्त हुआ है। इच्छा होने पर हम प्रथम ध्यान को प्राप्त हो विहरते हैं। ऐसे ही द्वितीय ध्यान, तृतीय ध्यान, चतुर्थ ध्यान आकाशाननत्यायतन, विज्ञानाननत्यायतन, आकिंचन्यायतन, नैव संज्ञा न संज्ञायतन, संज्ञा वेदयित निरोध को प्राप्त हो विहरते हैं। इस अंतिम अवस्था पर प्रज्ञा से देखकर हमारे आश्रमों का पूर्णतया क्षय हो गया है। इससे परे व इससे उत्तम कोई सुख विहार हमें दिखलाई नहीं देता है। बुद्ध ने इसका अनुमोदन किया और तब वे तीनों आयुष्मानों को धार्मिक कथा द्वारा समुत्तेजित संप्रहर्षित कर वहां से चले गए। तो यहां पर ध्यान को प्राप्त होना, प्रथम ध्यान, द्वितीय ध्यान, तृतीय ध्यान, चतुर्थ ध्यान, आकाशानन्त्यायतन, विज्ञानानन्त्यायतन, आकिंचन्यायतन, नैव संज्ञा न संज्ञायतन, संज्ञा वेदयित निरोध की ध्यान की नौ अवस्थाओं में आश्रव का क्षय करते हुए जो है कामाश्रव, भवाश्रव और अविद्याश्रव का धीरे धीरे नाश होना, समाप्त हो जाना या नष्ट हो जाना और इन सभी आश्रवों के नाश से प्राप्त सुख विहार का अनुभव करना। तो इस प्रकार ये अवस्थाएं पूर्ण सत्य की प्राप्ति के पश्चात उत्पन्न होती हैं और यह पूर्ण ज्ञान का मार्ग है जिसके लिए लगातार आनापान सति का अभ्यास करना। प्रतीत्य समुत्पाद अनित्य दुख व अनात्म को सत्य के रूप में स्वीकार करना, इस नष्ट होते हुए शरीर की वास्तविकता को स्वीकार करना, जिसे प्राप्त करने के लिए आश्वास प्रवास का निरंतर अभ्यास करना। और इसी को स्पष्ट करते हुए बुद्ध मध्यम निकाय के महाराहुलोवाद सूत्र में कहते हैं, एक समय बुद्ध श्रावस्ती के अनाथ पिंडक के आराम जेतवन में विहार करते थे। उस काल में उन्होंने आयुष्मान राहुल को समझाया कि रूप, वेदना, संज्ञा, संस्कार तथा विज्ञान को इस प्रकार यथाभूत सम्यक प्रकार से जानना चाहिए। न यह मेरा है, न मैं यह हूं, न यह मेरी आत्मा है। उन्होंने उसे यह भी समझाया कि किस प्रकार आनापान सती की भावना किए जाने पर वह महाफलदायिका बड़े महात्म्य वाली होती है। उन्होंने कहा कि भीतरी और बाहरी महाभूतों में से प्रत्येक को इस प्रकार यथाभूत सम्यक प्रकार से जानना चाहिए। न यह मेरा है, न मैं यह हूं, न यह मेरी आत्मा है। इनके समान भावना करने से चित्त को अच्छे या बुरे लगने वाले स्पर्श इससे चिपटते नहीं। ऐसे ही मैत्री, Karuna, मुदिता एवं उपेक्षा की भावना करने से द्वेष, विहिंसा, अरीति तथा प्रतिहिंसा क्रमशः छूट जाते हैं। अशुभ की भावना करने से राग और अनित्य संज्ञा की भावना करने से अहंकार छूट जाता है। अंत में बुद्ध ने भिक्षु की विभिन्न अवस्थाओं में उसके द्वारा अपने आश्वास प्रवास की जानकारी बनाए रखने के बारे में सारी प्रक्रिया को समझाया। उन्होंने कहा कि इस प्रकार भवित की गई आनापान सति से अंतिम श्वास भी जानकारी में ही छूटते हैं, बिना जानकारी के नहीं।
तो अनापान सती व ध्यान का निरंतर अभ्यास और प्रज्ञा से सत्य का साक्षात्कार, इन्हीं प्रयासों से भिक्षु या साधक आंतरिक रूप से Brahmvihar करता है, जिसमें वह मैत्री, Karuna, मुदिता व उपेक्षा से युक्त हो विहरता है, जिसे अप्रमाणा चेतो विमुक्ति कहा जाता है। और इसी अप्रमाणा चेतो विमुक्ति का वर्णन मध्यम निकाय के अनुरुद्ध सूत्र में होता है। अप्रमाणा चेतो विमुक्ति तब होती है जब कोई भिक्षु मैत्री युक्त चित्त से एक एक करके सारी दिशाओं को परिपूर्ण कर विपुल प्रमाण रहित, वैर रहित, द्वेष रहित चित्त से सारे लोक को व्याप्त कर विहरता है। और फिर ऐसे ही क्रमशः Karuna, मुदिता तथा उपेक्षा युक्त चित्त से विहरता है। तो अप्रमाणा चेतो विमुक्ति यह चित्त के सुख की अवस्था या आंतरिक रूप से मन की उत्तम अवस्था है, जहां पर मैत्री भाव यानी बंधुता का भाव, मित्रता के भाव से युक्त चित्त एक एक कर सभी दिशाओं में विहार करता है और वह सभी प्रकार के ईर्ष्या, वैर व द्वेष से मुक्त होकर सुख विहार करता है। और फिर क्रमशः Karuna, मुदिता तथा उपेक्षा युक्त चित्त से होकर विहार करता है। धन्यवाद।